नमस्कार दोस्तों कहां है मोलाना साथ मोलाना साथ मोलाना साथ एक महीना हो गया इस बात को सुनते हुए आप लोग भी पक गये होंगे और कई बार आपने टीवी चैनलो पर अख़बारों में मोलाना साथ के बयान पढ़ लिए होंगे बड़े बड़े मुलाना साथ कह रहा है कि मैं कुरिंटाइन में हूँ और मुलाना साथ के भक्त कह रहे हैं जो उनके समर्थक हैं तबलीगी जमात के लोग वो कह रहे हैं कि मुलाना साथ कहा है ये पुलिस जानती है खुद दिल्ली पुलिस की जो क्राइम ब्रांच है वो मौलाना साद की तलाश में लगी हुई है मौलाना साद का एक बयान तो मैंने ये भी पढ़ा जिसमें उन्होंने काया कि क्राइम वरांच जानती है कि मैं कहा हूँ तो जब सब लोग जानते हैं मौलाना साद कहा है तो उसे गिरफतार क्यों नहीं किया जा रहा है बात इसकी नहीं है कि मुलाना साद की गिरफतारी से कोई बहुत बड़ी करांती आ जाएगी या मुलाना साद की गिरफतारी से कोरोना मर जाएगा या देश से कोरोना की जो महामारी है वो खत्म हो जाएगी ऐसा कुछ नहीं है लेकिन ये एक perception का खेल है एक mindset का खेल है कि आखिरकार सरकार मोलाना साद को क्यों गिरिफतार नहीं कर पा रही है क्या वज़े है कि मोलाना साद को अब तक पुलिस तलास नहीं कर पाई है पुलिस किसे चाय किसे नहीं तलास कर पाती शाहीन बाग का जो माम हुआने के लिए पुलिस इंतजार करती रही के उपर से हरी जंडी मिले हरी जंडी नहीं मिली आप यकीन कीजिए आप कलपना कीजिए कि अगर ये कोरोना का काल ना आया होता महामारी का लोकडाउन ना हुआ होता तो क्या शाहिन बाग का धरना खतम हो सकता था जिस तरीके से ग्रह मंत्रालय या PMO की डिरेक्शन्स चल रही हैं उन पर भी कई बार सवाल उठ रहे हैं देखे मोलाना साद ने एक ऐसा आयोजन कराया जो पूरी तरीके से कानून के हिसाब से इल्लीगल था जब पूरे देश में लोकडाउन है दिल्ली में 1444 लगी हुई है तो आपने कैसे इतने हजार लोगों को निजामुद्दीन के मरकज में इखटा होने दिया सबसे पहला सवाल तो यही है यह उसका सबसे बड़ा गुना है और इसके बाद वहां से अंगिनत कोरोना के पेशेंट निकल रहे हैं यह उससे भी बड़ा गुना है कि आपने सोशल डिस्टैंसिंग और बाकी चीजों की परवाक्यों नहीं की जबकि इसकी बातें पिछले डेड़ दो महीने से चल रही थी कोई बड़ा आयोजन दिल्ली में नहीं हो रहा था यहां तक कि PMO वगयरा इसने बड़े बड़े प्रोग्राम सब कैंसिल किया जा रहे थे मीटिंग्स नहीं हो रही थी सरकारी उसके बावजूद भी कैसे मरकज में ये सब कुछ होता रहा और इस लापरवाई की गाजगिरी तो एक छोटे से पुलिस अफसर पर जबकि इसमें कई IPS अधिकारी और बड़े बड़े अधिकारी इन्वोल्ट थे उनकी लापरवाई इसमें साफ उजागर हो गई थी कि मरकज का प्रोग्राम सब की नौलिज से हो रहा था और उसमें लापरवाई की गई एक्शन लेने में इसके बाद मौलाना साद फरार है कांधला जो वेस्ट यूपी के शामली जिले की एक कसबा है वहाँ पे उसकी इतनी बड़ी रियास और वो खर्बो की समपत्ती वहाँ पर है वहाँ पर पुलिस जाती है दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच जाती है वहाँ पर रेड करके आती है नोटिस चिपका के आती है लेकिन फिर भी मिलता नहीं है मौलाना साद मौलाना साद ना हो गया उसमा बिन लादिन हो गया क् कल आपने देखा होगा वीडियो उसका चल रहा था उधर ओडियो प्ले किया जा रहा था कि आज तक के साथ मुलाना साथ बातचीत कर रहा था बताईए क्या आप मुलाना साथ का मोबाइल भी इंटरसेप्ट नहीं कर पा रहे हैं मतलब पत्रकार उससे बात कर ले रहे हैं और पुलिस को हद नहीं आ रहा है हद की बात है ये तो बिल्कुल एकदम मजाक की बात है इस पर पुलिस की कारवाई पर भी सवाल उठते हैं सरकार की नियत पर भी सवाल उठते हैं एक पुलिस अधिकारी से मेरी बात हो रही थी उसने अपना नाम ने कोट करने की शर्त पर कि अभी Home Ministry की तरफ से ऐसी कोई डारेक्षनस ही नहीं है मौलाना साध को गिरफ्तार किया जाका है या नहीं एक सवाल और भी है कि क्या वो मौलाना साद गिरफ्तारी में है पूलिस ने उसे अब तक अरस्ट किया हुआ है और अरेस्ट शो नहीं किया जा रहा है और जान बूज कर ऐसा किया जा रहा है क्यों किया जा रहा है सरकार को लगता है कि कहीं इस से तनाव न पहल जाए रमजान का महीना शुरू हो चुका है और सरकार के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि किसी भी तरीके से बड़े लिवल पर नमाज न हो लोग बाजार में ना निकलें भीड़ भाड़ ना हो तनाव का माहूल ना हो संगर्ष की स्थिती ना आए इस स्थिती से सरकार बचना चाहती है अभी सरकार एक महिना ऐसे ही निकालना चाहती है अगर सूत्रों की माने तो अभी जब तक रमजान का महिना है मुझे नहीं लगता कि मौलाना साद को अरेस्ट किया जाएगा जी विलकुल क्योंकि सरकार को परशाषन को सेंटर गोर्मेंट को ये लग रहा है कि इस से कहीं साद के जो समर्थक हैं वो भड़कना जाएं पहले से ही तबलीगी जमात के जितने भी लोग करोना के पेशेंट ह वो वैसे ही नाक में दम किये हुए हैं कोई थूक दे रहा है कोई स्टाफ के साथ बत्तमीजी कर रहा है कोई कुछ कर रहा है बड़ी मुश्किल से चीजें कंट्रोल हो रही है और सरकार ये नहीं चाहती है कि मौलाना साद को अरेस्ट करके इसमें जख्मों को और कुरेद इस दिया जाए या आग पर पैट्रोल डालने का का म किया जाए शायद इंटेलिजेंस का कुछ इंपुट इस तरह सा इस तरीके के का सरकार के पास आया है इसी वजए से मौलाना साद को अभी तक अभेदान दिया गया है वरना मेरी समझ से यह बार नहीं है मेरी मेरी मेरे मानना यही है कि मौलाना साद को अरेस्ट करके एक सक्त कार्रवाई का मैसेज दिया जाना चाहिए था। दूसरी और तबलीगी जमात के लोगों से निपटने के लिए सरकार ने बहुती लचिला रवई अपनाया है। उत्तर परदेश की योगी सरकार ने ये कहा था कि एक निर्धारित समय के बाद जो भी तबलीगी जमात का व्यक्ति कहीं से मिलेगा उसे शरण देने वाले को और उस व्यक्ति के खिलाफ रासुका लगाई जाएगी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन आज तक उत्तर परदेश में किसी के भी खिलाफ रासुका नहीं लगाई गयी है। नहीं कर सकते क्योंकि शायद उन्हें भी डाउट है कि अगर इस तरह की कार्रवाई की गई एनस से लगाई गई या तबलीगी जमात के लोगों के खिलाफ सकती की गई तो हो सकता है कि इस से मुस्लिम समाज और जो उनके समर्थक हैं जमात के समर्थक हैं हो सकता है कि वो आ जानबुज कर सरकार बैक फूट पर है, जानबुज कर मॉलाना को अब तक अरेस्ट नहीं किया जा रहा है, हाला कि मॉलाना को अरेस्ट किया जाना चाहिए, चाहे कुछ भी हो किसी भी कॉस्ट पर, एक हार्ड मेसेज लोग तक पहुँचना चाहिए, कि देखिए जो कानून स से खिलवाड करते हैं उनके साथ सकती की जानी चाहिए बैराल फिलाल तो यह नजर आता है कि जब तक रमजान का महीन है तब तक मौलाना साथ का कुछ नहीं बिगड़ने वाला वो आराम से रोजे रखेंगे इद मनाएंगे उसके बाद शायद उन्हें अरेस्ट किया जाए फिलाल तो इनपुट्स यहीं आ रहे हैं कि सरकार जानबुज कर इस चीज में हाथ नहीं डालना चाहती है बैराल सच क्या है आपके सामने आ जाएगा और जो इनपुट्स आ रहे हैं वो मैंने आपसे शेर किये आप देखते रहे हर्ष की बात लाइव नमस्कार अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारा चनल हर्ष की बात लाइव सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन प्रेस करें